Hello everyone, uh, welcome to this course on finite element method. So this is the third module and uh, इस मॉड्यूल के अंदर हम स्टार्ट करेंगे introduction to shape function. So this is the lecture number 13. Okay, so uh, अभी तक बेसिकली इस कोर्स को पूरे FEM के कोर्स को मैंने सिक्स पार्ट्स में डिवाइड कर रखा है और हमने फर्स्ट और सेकेंड पार्ट कंप्लीट कर दिए हैं और this is the third module. Okay, so these are the topics which I have covered in the first module and in second module all these topics are covered. So third module के अंदर हम ये सारे टॉपिक्स हम कवर करेंगे और आज की क्लास में हम ये दोनों टॉपिक्स देखने वाले हैं। Okay, so these are the topics for today's lecture. So basically shape function start करने से पहले हम देखते हैं कि जैसे कि एक मेरे पास ये प्रॉब्लम है, एक ये बार है, ठीक है, ये लीनियर बार है, इसके इसके मैंने छोटे छोटे एलिमेंट्स कट कर रखे, one two three four five six seven eight nine और टेन। ये टेन एलिमेंट्स हैं जिसके कारण टोटल इलेवन नोड्स मेरे पास यहाँ पे फॉर्म हो रहे हैं। ओके, और मैं FEM की हेल्प से इन नोड्स पे डिफ्लेक्शन निकाल सकता हूँ जो कि मैंने अभी तक फर्स्ट और सेकंड मॉड्यूल में पढ़ा है। तो उनकी वैल्यूज़ कुछ ये आ रही है मेरे पास। ओके, अब मुझे चाहिए कि मैं किसी एलिमेंट के बीच में, जैसे कि अभी मैं इसको रब कर देता हूँ, मुझे पता करना है कि अगर इन दोनों एलिमेंट्स यहाँ पे एलिमेंट के बीच में किसी पॉइंट का क्या डिफ्लेक्शन होगा तो वो मैं कैसे करूँगा। ठीक है, तो Shape Function इसी प्रॉब्लम को एड्रेस करते हैं कि किसी भी दो नोड्स, ये दो नोड्स हैं यहाँ पे, ओके, ये दो नोड्स हैं, दो नोड्स के बीच का किसी भी पॉइंट पे अगर आपको डिफ्लेक्शन पता करना हो तो उसको आप with the help of shape function पता कर सकते हैं। ओके, तो यहाँ देख सकते हैं ये एक्चुअली एक सिमुलेशन सॉफ्टवेयर का रिजल्ट है इसी बार के ऊपर। यहाँ पे हमने लोड लगा रखा है, यहाँ पे फोर्स लगा रखा है थाउजेंड न्यूटन और इसको फिक्स कर रखा है एज अ कैंटिलीवर बीम बना रखा है। ओके, सो इसको जब डिफ्लेक्शन का रिजल्ट आता है तो हम देख सकते हैं यहाँ पे कि जो सॉफ्टवेयर है हमें कि सिर्फ नोड्स पे रिजल्ट ना देके पूरे बार पे हमको रिजल्ट दे रहा है। ये कलर कोडिंग के थ्रू ये पूरी बार पे हमको रिजल्ट्स दे रहा है। ओके, पूरे बार पे अपन को डिफ्लेक्शन का रिजल्ट दे रहा है, माइनस में आ रहा है क्योंकि ये नेगेटिव वाई में जा रहा है। ओके, यहाँ पे भी नेगेटिव वाई में था इसीलिए माइनस में आंसर है। ओके, सो हमें जो रिजल्ट सिर्फ एक डिस्क्रीट पॉइंट्स में ना मिलके हमें चाहिए होते हैं कि हर पॉइंट्स में हमें रिजल्ट चाहिए। तो FEM तो हमें सिर्फ नोड्स पे रिजल्ट देता है, तो इनके बीच की वैल्यूज़ पे रिजल्ट पाने के लिए हम क्या करते हैं, Shape Functions का यूज़ लेते हैं। ओके, तो किस तरीके से Shape Function यूज़ आता है देखते हैं, चलो। So shape functions are is used to interpolate the deflection और degree of freedom within the element. तो हमने देखा कि Shape Function ये वो फंक्शंस होते हैं, ठीक है, जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये जो आ, हमारे पास दो नोड्स थे this and this, इन दोनों के बीच का हमने वैल्यू फाइंड आउट करने के लिए क्या करा कि स्ट्रेट लाइन ज्वाइन कर ली। तो ये एक स्ट्रेट लाइन क्या है, ये बेसिकली स्ट्रेट लाइन एक फंक्शन है। ओके, और यहाँ पे क्या काम कर रहा है, इन दोनों वैल्यूज़ के बीच की वैल्यू डिफाइन करने का काम कर रहा है। तो इसको हम एक इंटरपोलेशन फंक्शन या फिर Shape Function बोलेंगे। इसी इक्वेशन की, इसी फंक्शन की हमको इक्वेशन फाइंड आउट करनी है, वही हमारा Shape Function है। ओके, तो यहाँ पे हम एग्जैक्टली नहीं बता सकते। और ये भी एक लीनियर Shape Function है, यहाँ पे देख सकते हो स्ट्रेट लाइन है, इसलिए स्ट्रेट लाइन इसलिए लीनियर है। अगर ये कर्व होता, यहाँ पे भी ये कर्व होता कोई, तो ये क्वाड्रिलेटरल Shape Function या फिर क्यूबिक Shape Function हो सकता था, बट फिलहाल ये एक लीनियर Shape Function है। ओके, now Shape function हमने देखा कि use to interpolate the deflection और degree of freedom within the element. तो एलिमेंट्स के बीच में अगर आपको किसी डिग्री ऑफ फ्रीडम या फिर डिफ्लेक्शन वगैरह हमें पता करना है तो उसके लिए हम Shape Function का यूज़ लेते हैं। तो Shape Function को किस तरीके से यूज़ लेते हैं और डिफाइन करते हैं वो जानने से पहले हमें उस पॉइंट को लोकेट करना होगा जिस पॉइंट के हम Shape Function फाइंड आउट करना चाहते हैं। तो लोकेट करने के लिए हमें सबसे पहले कोऑर्डिनेट सिस्टम को पढ़ना होगा या उसको जानना होगा। तो बेसिकली दो तरह के कोऑर्डिनेट सिस्टम होते हैं, ग्लोबल कोऑर्डिनेट सिस्टम और लोकल कोऑर्डिनेट सिस्टम। ठीक है, ग्लोबल कोऑर्डिनेट सिस्टम में क्या होता है, ग्लोबल कोऑर्डिनेट सिस्टम में आपके पास एक डेटम होता है। ओके, एक डेटम या फिर एक ओरिजिन होता है जहाँ पे जहाँ से सारे आपके मेजरमेंट डिस्टेंसेस मेजर किए जाते हैं। ओके, जैसे कि इस डेटम से, ये जो डेटम यहाँ पे बना रखा है, इस डेटम से ये हमारा एक एलिमेंट है वन से टू। ओके, तो वन पॉइंट जो है ये एलिमेंट सिंगल एलिमेंट है, इसका वन जो नोड है वो इस डेटम से कितना डिस्टेंस पे है, एक्स वन डिस्टेंस पे, एक्स वन। ओके, और जो टू नोड है वो इसके डेटम से कितना डिस्टेंस पे है, वो है एक्स टू डिस्टेंस पे। और एक आर्बिट्री पॉइंट ले लिया हमने यहाँ पे पी, तो पी का जो डिस्टेंस है हम मान लेते हैं फिलहाल एक्स है। ओके, ये एक्स है। और ओके, तो जो पी का हमारे पास यहाँ पे जो डिस्टेंस है वो फिलहाल एक्स है। और इसको थोड़ा सा क्लियर कर देता हूँ मैं। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो P पॉइंट है उसका वन नोड से कितना डिस्टेंस हो जाएगा, टोटल ओरिजिन से distance x minus x one, तो x minus x one will be the distance या distance, yes distance of the point P from node one. तो नोड वन से उसका डिस्टेंस हो जाएगा। ये हमें आगे एक रिलेशन में काम आने वाला है। ओके, सो, उसी तरीके से local coordinate system, local coordinate system में हम क्या करते हैं, बेसिकली लोकल कोऑर्डिनेट सिस्टम के अंदर हम उसके पहले ही नोड को ओरिजिन मान लेते हैं, तो जो भी मेजरमेंट होगा वो पहले नोड से होगा। ओके, तो यहाँ पे पहले नोड का ओरिजिन से डिस्टेंस कितना हो गया, जीरो हो गया। उसी तरीके से कोई भी जे नोड है तो उसका डिस्टेंस हमने एक्स जे मान लिया। ओके, और पी पॉइंट अगर कहीं पॉइंट इस एलिमेंट में है, तो उसको हमने फिलहाल एक्स डिस्टेंस मान लिया है। ओके, अब एक लोकल कोऑर्डिनेट सिस्टम का, ओके, तो एक लोकल कोऑर्डिनेट सिस्टम का हमारे पास एक टाइप है जिसको हम बोलते हैं Natural coordinate system, जो कि बहुत ज़्यादा यूज़ होता है FEM के अंदर। ओके, तो यहाँ पे हम क्या करते हैं, एलिमेंट के सेंटर को ही हम ओरिजिन मान लेते हैं और उसको डिनोट करते हैं xi is equal to zero से। अब ये वन डायमेंशन है तो यहाँ पे xi आया, अगर ये टू डायमेंशन कोई ऑब्जेक्ट होता तो हम इसको बेसिकली x में हम xi और y में हम नीटा वगैरह इस तरीके से यूज़ कर सकते थे। जैसे कि हम्म, कोई वन डायम किसी टू डायमेंशन एलिमेंट है तो इसके सेंटर पे हमने बना दिया, ये xi हो गया और ये नीटा हो गया। इस तरीके से हम यूज़ कर सकते थे एक्स और वाई की जगह, जैसे जो कि ग्लोबल कोऑर्डिनेट सिस्टम में यूज़ होते हैं। बट अभी फ़िलहाल हमारे पास जो ऑब्जेक्ट है वो वन डायमेंशन है, इसीलिए हम यहाँ पे बेसिकली जाई ही यूज़ कर रहे हैं। अब सेंटर में, इस एलिमेंट के सेंटर में जाई आ गया और उसके एक्सट्रीम नोड्स जो होते हैं उसकी वैल्यू हम दे देते हैं xi is equal to minus one, minus one और xi is equal to plus one. तो इससे क्या होगा, इससे टोटल जो लेंथ हो जाएगी एलिमेंट की वो हो जाएगी two units, minus one to zero then one to zero to one. तो ये टोटल जो इसकी लेंथ हो जाएगी एलिमेंट की वो हो जाएगी टू यूनिट्स। ओके, अब हमें इस पॉइंट P का अगर हम देखें वन से, वन नोड से इसका डिस्टेंस कितना हो जाएगा, तो हमें सेंटर से इसका डिस्टेंस पता है जाई, जिसकी वैल्यू है वन, और और यहाँ पे हमने इसको दे दिया है वैल्यू जाई। ओके, ठीक है, वापस एक बार देखते हैं। तो बेसिकली एक पॉइंट P है, आप देख सकते हैं यहाँ पे स्क्रीन पे, इस पॉइंट P का सेंटर से डिस्टेंस, इस पॉइंट P का सेंटर से डिस्टेंस हमने मान लिया जाई है। तो जो इसका नोड वन है, नोड वन से डिस्टेंस कितना हो गया, नोड सेंटर से नोड वन का डिस्टेंस वन है, तो वन प्लस जाई इसका डिस्टेंस हो गया। ठीक है, तो ये रिलेशन जो है वो अभी नेक्स्ट हमारे स्लाइड में काम आने वाले हैं। तो आपको अभी तक समझ में आया होगा कि किस तरीके से ग्लोबल कोऑर्डिनेट सिस्टम और लोकल कोऑर्डिनेट सिस्टम और Natural coordinate coordinate system use होते हैं। Now what is the relation between global और Natural coordinate system में रिलेशन हमें फाइंड आउट करना है। तो उसके लिए to create a relation we consider following proportions between the two coordinate system. तो दोनों कोऑर्डिनेट सिस्टम के बीच में ये एक प्रोपोर्शनल कांस्टेंट अपन प्रोपोर्शनल रिलेशन यूज कर रहे हैं। क्या है वो, length of the element in natural coordinate system upon distance of the point P from node one in natural coordinate system. Okay, तो length of the element in natural coordinate system कितना हो गया, ये हो गया हमें पता है माइनस जाई से प्लस जाई तक होता है, तो टोटल लेंथ हो जाएगी इसकी टू, तो यहाँ पे हमने टू लिख दिया इसे। ओके, ये टू आ गया।
ओके, और distance of point P from node one in natural natural system, तो वन ये डिस्टेंस टोटल कितना हो गया, ये हो गया हमारे पास जाई प्लस वन, तो ये हमने लिख दिया जाई प्लस वन। अब यहाँ पे क्या है हमारे पास सेम रिलेशन होना चाहिए but in global global system. Okay, तो रिलेशन क्या है हमारा, length of the element in global system, तो ग्लोबल सिस्टम के अंदर एलिमेंट का लेंथ कितनी कितना हो जाएगा, x2 का है x2 पॉइंट पे है, ये x1 पॉइंट पे है, तो लेंथ हो जाएगा x2 minus x one. Okay, तो लेंथ टोटल हो गई हमारी x2 minus x one. Okay, और distance of point P from node one in global system, one से इसका डिस्टेंस कितना हो जाएगा, उसके लिए इसको रब करते हैं। ओके, तो ये डिस्टेंस हो जाएगा टोटल, ये हमारा यहाँ से यहाँ तक x था, नहीं सॉरी x1 था, और ये टोटल डिस्टेंस था हमारे पास, ठीक है, ये डिस्टेंस हमारे पास x1 था और ये डिस्टेंस हमारे पास x था, तो ये डिस्टेंस कितना हो गया x minus x one. Okay, तो x माइनस एक्स वन आ गया। इसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई किया, थोड़ा सा मैं ये रिमूव कर देता हूँ चीज़ें। ओके, तो इसको सिंप्लीफाई किया तो xi माइनस वन को मैंने ऊपर ले आया, इन दोनों को मैंने मल्टीप्लाई करके आ, लिख दिया यहाँ पे। ओके ओके, यहाँ पे आ गया ये, और ये नीचे की तरफ चला जाएगा x two minus x one हो जाएगा। ओके, तो इसी कुछ आ, इसी को भी इसी मैंने इस बेसिकली रिलेशन को थोड़ा सा मैंने सिंप्लीफाई फॉर्म में लिखा ताकि मेरे को जाई के अंदर रिलेशन चाहिए था, तो ये मेरे पास ये फॉर्मूला आ गया, इसी को सिंप्लीफाई करके लिखा हुआ है ये। अब ये वन को भी मैं इधर ले लेता हूँ, तो मेरे पास एक जाई का रिलेशन आ गया है ये वाला। तो यहाँ पे आप किसी भी पॉइंट का आप x डालो, ठीक है, यहाँ पे किसी भी पॉइंट का आप x की वैल्यू पुट करो तो आपको जाई की वैल्यू पता हो जाएगी, ठीक है। तो इसको किस तरीके से वेरीफाई कर सकते हैं हम हम वेरीफाई कर लेते हैं। मान लेते हैं ये पॉइंट जो है हमारा, ये पॉइंट हमारा है नोड वन पे, ठीक है, हमको नोड वन पे ही निकालना है, मान लेते हैं कि नोड वन पे ही हमारा पॉइंट है, तो उस केस में x की वैल्यू क्या हो जाएगी, x1, x हो जाएगा हमारा x1। तो अगर यहाँ पे x की जगह हम x1 पुट करेंगे तो ये ज़ीरो हो जाएगा और xi की वैल्यू आ जाएगी माइनस वन। तो आप देख सकते हैं नोड वन पे xi की वैल्यू क्या है, माइनस वन। उसी तरीके से वापस इसको हम कर सकते हैं, अगर मान लेते पॉइंट पी हमारा नोड टू पर ही, ही है, तो नोड टू पर x की वैल्यू x2 हो जाएगी, तो यहाँ पे x की वैल्यू जब x2 हो जाएगी तो ये x2 two minus x one हो जाएगा और ये पार्ट और ये कट हो जाएंगे तो टू माइनस वन तो वन हो जाएगा। ओके, तो यहाँ पे x2 पे xi is equal to plus one है, तो ये वेरीफाई हो गया। तो इससे ये पता चलता है कि ये हमारा रिलेशन सही निकला है। ओके, तो ये रिलेशन हमारे आगे फ्यूचर में काम आने वाला है, तो आपको ये फ्यूचर में याद रखना है और FEM की एग्जाम्स वगैरह यूनिवर्सिटी एग्जाम के लिए आपको ये रिलेशन आना चाहिए। ओके, सो आई होप आपको ये कॉन्सेप्ट समझ में आया होगा, और अगर आपको कोई डाउट हो या फीडबैक हो आप कमेंट सेक्शन में दे सकते हैं, और आपको लेक्चर पसंद आया तो please like share and subscribe. Thank you everyone.